सो हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? होप अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में चार्ट Reading जरूर कर रहे होंगे। हमारे चैनल में आप सबका दिल से स्वागत है। तो मार्केट ने फाइनली आज ज़बरदस्त ज़बरदस्त गिरावट दिया और अगर आप लोगों ने कल वाली हमारी वीडियो देखा होगा, लेवल्स आपने अगर ड्रा किया होगा तो आपने ज़बरदस्त प्रॉफिट भी किया होगा। और साथ साथ जो हमने लाइव मार्केट के दौरान आप लोगों को ग्रुप के अंदर इस तरह से बना करके दिया था कि ये आपका इस तरह से बन रहा है फॉर्मेशन, इस तरह से आपका चार्ट पैटर्न बन रहा है, इस तरह से आपकी ये सारी चीज़ें बन रही हैं। क्योंकि सब कुछ बताया हुआ था कि इसके नीचे जाएगी तो मार्केट में खतरनाक दोबारा सेलिंग आएगी। आपको कल का लेवल जो बताया था कि forty seven thousand nine hundred six zero का, ये आपको यकीन नहीं है ना, इसलिए मैं बोलता हूँ आपको लेवल में ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। कल भी आपको बोला था लाइव मार्केट के दौरान ग्रुप के माध्यम से कि अगर forty seven thousand nine hundred six zero के नीचे मार्केट गई, आप यकीन करना इतना बड़ा प्रॉफिट देगी कि आप सोच नहीं पाएंगे। कल इसने स्टॉप लॉस लिया था और आज उस स्टॉप लॉस का चार गुना रिटर्न दिया इसने। ये होता है मार्केट में एक दिन चुपचाप स्टॉप लॉस दे दो और दूसरे दिन उसका चार गुना ले लो, मार्केट जाएगी। अगर आपसे लेवल निकालने आता है ना, मार्केट आपके लेवल का फुल रिस्पेक्ट करेगी, आपके डायरेक्शन आपके लेवल तक यहाँ पर मार्केट को जाना पड़ेगा। लेकिन आप अगर चार्ट सीखते हैं तब। मैं ग्रुप में आज कुछ कड़वी बातें बोलता हूँ, मैं हमेशा कड़वी बातें आप सबको बोलता हूँ। देखिए, मैं अपने चैनल के माध्यम से मैं ये किसी को नहीं बोलता हूँ कि आप मेरे चैनल में आइए, आप मेरे चैनल में आकर के आपको टिप्स मिलेगा, आपको ये मिलेगा। देखिए, मैं सिंपल बात बताता हूँ, मैं किसी बिगिनर, किसी न्यू, इस मार्केट में जो बेचारा न्यू ट्रेडर आया, मैं उसके साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहता हूँ। आप मेरे ग्रुप में आइए, आप मेरे चैनल में आइए, नहीं आइए, उसे हमसे मतलब नहीं है। देखिए, मेरा सिर्फ मेन काम यह है, आप मार्केट को सीखिए, चाहे जिस तरह से सीखिए, मेरे चैनल के माध्यम से सीखिए या किसी और के चैनल के माध्यम से सीखिए, बट आप मार्केट को सीखिए। ये है मेरी कड़वी सच्चाई। अगर आपको अच्छी लगती है तो ठीक है, और नहीं अच्छी लगती भैया बहुत सारे चैनल हैं, आप जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई एतराज़ नहीं, बिल्कुल एक पैसे का भी, ठीक है। लेकिन जो हकीकत होता है ना, मैं वही बताऊंगा आपको, नहीं तो मैं नहीं बताऊंगा, आपको मना कर दूंगा कि नहीं ऐसा नहीं होगा तो नहीं होगा, सीधी सी बात। किसी को अच्छा लगे तो ठीक है, बुरा लगे तो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर बताता हूँ आपको, ये लेवल थे, आपको पता होगा हर एक लेवल के बारे में मार्केट ने किस तरह से रिस्पेक्ट किया। रिस्पेक्ट के साथ साथ मैं आपको लाइव मार्केट में आपको ग्रुप में पूरी हेल्प किया, पूरा आपको बताता रहा कि मार्केट यहाँ तक जाएगी। और आप यकीन करिए, इस तरह से चार्ट बना करके देना मतलब एक कितना बड़ा वो होता है जो आपको यहाँ पर लाइव मार्केट के दौरान इस तरह से बना करके दिया जाता है। ये मैंने बताया था ना, कई बंदों ने पूछा तो बोला सर ये है क्या, इसका मतलब ये होता है bearish flag pattern. Bearish flag pattern के माध्यम से ये लगभग टाइम ऐसा होता है कि मार्केट अगर इस बेरिश फ्लैग पैटर्न के नीचे जब भी जाएगी तो मार्केट में एक बड़ा फॉल आता है। और कितना बड़ा फॉल आता है अगर आप ये जानना चाहते हैं तो ये भी मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। देखिए, बहुत से लोग बोलेंगे, बोला सर ये आप उस टाइम क्यों नहीं बता। देखिए, ये स्केल है, यहाँ से लेकर के ये जो यहाँ से इसने बेरिश बनाया था ना, यहाँ से लेकर के अगर आप इसको यहाँ तक का जहाँ से इसने शुरुआत किया था, क्या है चार फोर फोर्टी सेवन पॉइंट है ना, फोर फोर्टी सेवन पॉइंट। अब ये आप यहीं से लगा लीजिए कि फोर फोर्टी सेवन पॉइंट आया, इसने फॉल दिया या नहीं दिया। अगर नहीं दिया होगा तो वो बैलेंस आपका कल वो पूरा कर देगा फोर फोर्टी सेवन पॉइंट का, ठीक है। ये लीजिएगा, यहाँ से यहाँ से था ना, और फोर फोर्टी सेवन पॉइंट का आप यहाँ पर देख लीजिए, एक मिनट, फोर फोर्टी सेवन पॉइंट का यहाँ पर आ रहा है कि नहीं। देखिए लॉजिकली हर चीज़ मैं बताऊंगा आपको, आपको अच्छा लगे तो बहुत बढ़िया है, नहीं अच्छा लगता तो प्लीज़ आप हमारे चैनल से जा सकते हैं, कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं। अभी कितना बचा हुआ है, थ्री फोर्टी सेवन, आपको सिर्फ पचास पॉइंट यहाँ पर नीचे और बचा हुआ है, वो हो सकता है कल आपको यहाँ पर पूरा कर दे। देखिए बेरिश फ्लैग पैटर्न का ये एक इस तरह से कुछ हम लोग बनाते हैं। देखिए सबका अलग-अलग, अ, मतलब सिस्टम है यहाँ पर चार्ट का, कोई किस तरह से क्या करता है, कोई किस तरह से चार्ट को यूज करता है, बट मैं जिस तरह से यूज करता हूँ वो मुझे पता है, ठीक है, इसलिए मैं आपको इस तरह से बताता हूँ। दूसरा चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर मैंने क्या बता रखा है, पंद्रह मिनट के चार्ट में आपको ये जो दोनों इंडिकेटर मैंने लगा रखा है, इंडिकेटर का नाम है, बहुत से लोग पूछते हैं, बोला सर ई एम ए क्रॉस क्या है। मैं ई एम ए क्रॉस आपका पचास और सौ, ध्यान रखना यहाँ पर लिखा हुआ है, इसकी जो वैल्यू है पचास और सौ की है, यहाँ पर कोई बहुत दिमाग की वैल्यू नहीं है, ये नॉर्मल चीज़ की वैल्यू है। पचास और सौ ई एम ए क्रॉस लगा हुआ है, आप इसको यूज कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा रहता है। जब तक इसके नीचे मार्केट आपकी चलती है तो इसके क्रॉस करके ऊपर चले जाते हैं तो आपको थोड़ा सा वहाँ से बुलिश हो जाना है। दो चीज़ हो गया, दो पैटर्न आपका। तो इस तरह से आप ट्रेड करिए और अपने कैपिटल को बचाइए। मैं आप सबको हमेशा बोलता हूँ, मार्केट के अंदर आपको अपनी कैपिटल बचाना सबसे फर्स्ट काम है। उसके बाद आप यहाँ पर ट्रेड करेंगे। आज नहीं मिलेगा पैसा, कल मिलेगा, कल नहीं मिलेगा परसों मिलेगा, लेकिन जब तक आप पैसा नहीं रहेगा तो फिर आप कहाँ से बताइए, कहाँ से फिर ट्रेड कर पाएंगे। इसलिए मैं आप सबको बताता हूँ, आपको लॉस इतना बड़ा नहीं लेना है कि आपका कैपिटल ख़त्म हो जाए तो कल आप जब ऐसे हाथ मलते रह जाएंगे। मैंने यही बड़ कल भी बोला था आपको कि आज जिस तरह से कल रेंज में मार्केट थी, कल बहुत से लोगों ने बहुत बड़ा लॉस कर लिया। अब बताइए जब आप आज कैपिटल ही नहीं होगी बेचारों के पास तो आज किस तरह से प्रॉफिट निकाले होंगे, नहीं निकाल पाएंगे ना प्रॉफिट डर डर के। और वहीं पर अगर कैपिटल होती तो आज उनका पूरा लॉस कवर हो जाता। इस तरह की मार्केट में ये होता है मार्केट का लॉजिक। ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि जिस दिन आपके बस में मार्केट नहीं है उस दिन आप छोटा सा लॉस लेकर के निकल जाइए, साइड हो जाइए। लेकिन जिस दिन आपके साथ मार्केट चले तो फिर बिल्कुल रगड़िए, जितना हो सकता है उतना प्रॉफिट बनाइए, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए तब डिस्कस करेंगे कि आपको कल, जैसे कि आप जानते हैं कल फ्राइडे है, और फ्राइडे को एक चीज़ मैं आपको पहले बता देता हूँ, चार्ट बताने से पहले, मैं फ्राइडे को बहुत ही कम ट्रेड करता हूँ, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। फिर भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि हमको किस तरह से यहाँ पर ट्रेड करना चाहिए, हमारे ट्रेड प्लान क्या होना चाहिए bank nifty और निफ्टी में, ठीक है। बाकी मैं सेंसेक्स का भी वीडियो बनाऊंगा, सेंसेक्स के बारे में आपको अलग बनाऊंगा, चूँकि कल है सेंसेक्स की एक्सपायरी। तो ये आपका डेली टाइम फ्रेम आ गया। पहले सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम का चार्ट यहाँ पर देखिए, हम लेकर के चलते हैं। डेली टाइम फ्रेम का चार्ट यहाँ पर क्या बोल रहा है, देखिए डेली टाइम फ्रेम के चार्ट में अभी तक आपको दिख रहा होगा कि आपके ई एम ए क्रॉस अभी नीचे आपका forty seven thousand zero forty seven का आ रहा है। इसका मतलब मार्केट अगर आपका फिफ्टी ई एम ए क्रॉस फिफ्टी को आपको क्रॉस किया है तो मार्केट को यहाँ तक आना चाहिए forty seven thousand zero forty seven का। फिर भी हम यहाँ पर ट्रेंड लाइन बना करके देखते हैं कि क्या मार्केट का मोड माहौल होगा, किस तरह से मार्केट यहाँ पर कामकाज कर सकती है, ठीक है। तो देखिए इस तरह से अगर आप यहाँ पर ट्रेंड लाइन लेकर के चलते हैं या इस तरह से यहाँ पर कुछ हम बनाने की कोशिश करते हैं कहाँ पर आ रहा है ये देखेंगे तो ये आप यूँ कहिए तो ये वाला है, ठीक है। इस तरह से ट्रेंड लाइन हम बना लीजिए, आप भी बनाइए, यहाँ पर ट्रेंड लाइन बनाना सीखिए और ट्रेंड लाइन आप बनाइए, ठीक है। वैसे तो मैं ये ट्रेंड लाइन बहुत हमारी ये पुरानी हो चुकी है, जो कि मैंने आपको बताया भी था आप लोगों को। इस तरह से आप ट्रेंड लाइन बनाइएंगे और इस ट्रेंड लाइन को हम क्या कर देंगे, थोड़ा मोटा कर देंगे जिससे आप लोगों को पता चले, और इसको हम क्या कर देंगे सपोर्ट में मतलब ग्रीन से मार्क आउट कर देंगे, ठीक है।
और इसको थोड़ा सा और एडजस्ट करते हैं क्योंकि यहाँ पर एक ये आ गया आपका, ठीक है, अब सही है ना। चलिए ये ट्रेंड लाइन आपका हो गया नीचे की तरफ का, मतलब ये आपका अब यहाँ पर क्या करेगा, ये सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है। इसको आप डिलीट कर दीजिए। यहाँ पर जो भी मैंने पैटर्न बनाया था ये फ्लैग फ्लो पैटर्न, अब आप यहाँ पर पहले इसको डिलीट करिए, इसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा अच्छे से क्लियरिटी नज़र आएगी, ठीक है। चलिए ये हो गया अब आपका। अब ये सबसे बड़ा आपका यहाँ पर नीचे सपोर्ट है, सपोर्ट आपका आ रहा है forty seven thousand two hundred का। क्या आ रहा है, forty seven thousand two hundred का आपका सपोर्ट है। अगर forty seven thousand two hundred यहाँ से नीचे मार्केट आपकी जाएगी तो आपका कहाँ पर आएगा मार्केट का अड्डा, ये आपको जो मैंने बताया कि forty seven thousand zero forty seven का, ठीक है। आप यहाँ पर बना लीजिएगा, कहीं पर इधर कहीं आएगी मार्केट, इधर तक आने की कोशिश कर सकती है कल। ये लास्ट है आपका यहाँ पर फर्स्ट, मतलब फर्स्ट गिरावट यहाँ तक की होनी चाहिए मार्केट की, ठीक है। तो ये आपका नीचे का ट्रेंड लाइन बन गया। अब चलते हैं इसको, इस चार्ट को कितने घंटे में ले चलेंगे, एक घंटे में ले चलेंगे, ठीक है। तो एक घंटे में आपको थोड़ा सा यहाँ पर चार्ट का पैटर्न अलग नजर आएगा, उसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा जानकारी यहाँ पर मिलेगी। ये देखिए ऊपर वाले जो लाइन है आपकी ना, इसको पहले हम डिलीट कर देते हैं, अब इनका काम खत्म हो चुका है, ठीक है। चलिए, चूँकि आपने समझा होगा, मैं आशा करता हूँ आप सब ये लेवल निकाले होंगे, सब लेवल में आप यहाँ पर अच्छे से काम किए होंगे। ये ट्रेंड लाइन को आप यहाँ तक बढ़ाइए, ये ट्रेंड लाइन को आप यहाँ तक बढ़ाते जाइए और ये इससे आप टच कर दिए इस ट्रेंड लाइन को, ठीक है। इसको आप यहाँ पर टच करिए, ये आपका काम आएगा बाद में। ये ऊपर वाली ट्रेंड लाइन आपकी काम आएगी, ध्यान में रखना, ठीक है, ओके। अब इसको क्या करना है, यहाँ पर आप रेजिस्टेंस बनाइए और सपोर्ट बनाइए। तो सबसे पहला रेजिस्टेंस आपका कहाँ आ रहा है आपको ये देखना है। तो सबसे पहला आपका जो रेजिस्टेंस है, यहाँ जो बाइंग एरिया आई थी ना आपकी इधर, तो ये आपका रेजिस्टेंस हो गया। ये इसको हम इस ला, इसको रेजिस्टेंस को क्या करेंगे, यहाँ से रेड से मार्क आउट कर देंगे, क्लियर। मतलब आपका जो forty seven thousand seven hundred twenty three ये आपका ऊपर के एरिया है पहला, मतलब बड़ा रेजिस्टेंस जिसको हम बोलते हैं, तो इसको आप यहाँ से मार्क आउट करेंगे। मार्क आउट यहाँ पर प्राइस लेवल में जाएंगे, प्राइस लेवल में जा करके आप यहाँ पर इसको प्राइस लेवल में इस तरह से लगा देंगे, मतलब forty seven thousand twenty five का। अब ये चार्ट आपका बना। नीचे से एक लाइन हमने आपको नीचे से भी कुछ खींच करके हमने आपको बताया था कि आपको नीचे से एक लाइन ड्रा करना है। अगर आप एक्सटर्नल लाइन उठाते हैं नीचे से इस तरह से कुछ ड्रा करेंगे, आपकी ये एक्सटर्नल लाइन इधर से भी बन रही है, ये भी आपको भूलना नहीं चाहिए। मेरी बात आप समझ रहे, बताया था ना आपको ये वाली लाइन भाई, तभी तो हमने आपको यहाँ पर टारगेट निकाल कर दिया था, वो वाले जो भी हम आपको टारगेट निकाल करके दिए थे इसी, इसी के लेवल से दिया था टारगेट आपको निकाल करके, ठीक है। मैं बाकी और कहीं से टारगेट यहाँ पर निकाल के आपको नहीं दिया था, ठीक है। ये आपका नीचे की लाइन है, ठीक। अब ये आपका ऊपर का बना, नीचे का बना। अब इसी चार्ट को चलते हैं, करते हैं कितने में, पंद्रह मिनट में, ठीक है। जब हम पंद्रह मिनट में चार्ट में करेंगे तो ये आपका आ जाएगा सपोर्ट और ये आपका आ जाएगा रेजिस्टेंस और यहीं पर आपका बन जाएगा रेंज। रेंज का मतलब समझिएगा, रेंज आपकी ये बन रही है दोस्त, कौन सी रेंज बन रही है आपकी, ये रेक्टेंगल उठाइए और ये रेंज आपकी यहाँ पर ये रेंज बन रही है, क्लियर, ठीक है। कल के दिन ये हमारा नो ट्रेडिंग जोन, दोबारा बोलता हूँ वही चीज़ मैं बोलता हूँ आपको, आपको पता है ना, मेरी सिंपल एक बहुत ही सिंपल स्टाइल है। ये हमारा नो ट्रेडिंग जोन हो जाएगा। रेंज में खुलती है तो ऊपर ब्रेकआउट करती है, मतलब forty, forty seven thousand six hundred का आपको यहाँ पर एक सौ पचास पॉइंट का मूवमेंट मिलेगा ऊपर की तरफ। आपको जो टारगेट आ रहा है ये बता दिया forty seven thousand seven hundred का केस हमने आपको बता दिया, हमारा एक सौ पचास पॉइंट का पहला टारगेट होगा। नीचे अब आता है सबसे बड़ी बात, नीचे अगर आपके आज के लो, ये जो आज का लो है, इस लो को आज यहाँ पर आप क्या करिए, मार्क आउट करिए। सबसे पहले आज का लो ये वाला, ठीक है, ये लो हो गया, मतलब 47,443। इस लो को ब्रेकडाउन करना, इस लो को ब्रेकडाउन करना मतलब क्या है, ये जो आपका नीचे का रेंज है, सबसे पहला तो यहाँ पर आपका एक छोटा सा चीज़ आ रहा है, ये वाला जो ये वाला ये सिस्टम आ रहा है, ठीक है। अगर ये मार्केट खुलते ही इसको ब्रेकडाउन किया तो ये आपका यहाँ पर सपोर्ट बन जाएगा, ध्यान में रखिएगा। ये जो आपकी ट्रेंड लाइन मैंने एक दिन डेली टाइम फ्रेम में खींचा है, ये आपका एक बार सपोर्ट बनेगा, ये वाली लाइन। मार्केट अगर यहाँ से नीचे आती तो ये आपका यहाँ पर सपोर्ट बनेगा और आपका जो लेवल आ रहा है ये नीचे का 47,200 का आ रहा है, मतलब आपका 200 पॉइंट का। कब? जब आपकी ये रेंज में खुलती है मार्केट और नीचे जाती है ना, तब आपको ये 200 पॉइंट का यहाँ पर मूवमेंट आपको नीचे की तरफ मिलेगा। ज़्यादा कल वेट नहीं करना है, पहली बात मैं आपको बता रहा हूँ। कल आपको नीचे की तरफ 200 पॉइंट आपको पहले लेना है। यहाँ पर आपका पुट की पोजीशन यहाँ पर बुक हो जानी चाहिए। अगर फर्दर इसके नीचे जाता है तो फिर हम यहाँ पर फिर 200 पॉइंट के लिए बैठेंगे, लेकिन सबसे पहला काम हमारा होना चाहिए कि 47,200 में हमारा पहला पुट का ट्रेड यहाँ पर बुक हो जाना चाहिए। क्लियर? 47,200 में अगर मार्केट इसको रिस्पेक्ट कर करके यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश करती है तो एक हम यहाँ पर कॉल के पोजीशन बाई करेंगे, कॉल के पोजीशन बाई करेंगे। क्या करेंगे यहाँ पर? यहाँ पर हम कॉल के पोजीशन बाई करेंगे और जो हम यहाँ पर कॉल के पोजीशन बाई करेंगे, चूंकि इसका जो एसएल है यहाँ पर छोटा सा होगा, एक लॉट बाई करेंगे। सबसे पहले एक लाट हम कॉल के पोजीशन बने, बाई करेंगे और तब तक हम बने रहेंगे जब तक ये मार्केट यहाँ से लेकर के इधर कहीं ना चले जाए, मतलब 47,725 तक। यहाँ पर जो हम कॉल की पोजीशन बाई करेंगे ये हमारा टारगेट लंबा होगा, ये ध्यान में रखिएगा। इस बार का जो ये कॉल की पोजीशन बनेगी यहाँ पर टारगेट हमारा लंबा होगा, लेकिन कॉल की पोजीशन हम तभी बाई करेंगे जब यहाँ पर मार्केट आपकी रुकती हुई 15 से 20 मिनट लगभग यहाँ पर रुक जाएगी तब। क्लियर है? ओके, अब ये केस हो गया। अब आता है यहाँ पर गैप अप गैप डाउन के केस में। अगर मान लीजिए मार्केट खुलती ही गैप डाउन है, गैप डाउन अगर खुलती है, कल ध्यान में रखिएगा आज एसबीआई का रिजल्ट आया है, रिजल्ट बहुत बढ़िया है, मैं आपको बताना चाहता हूँ रिजल्ट बहुत बढ़िया है एसबीआई का। लेकिन जनरली क्या करता है एसबीआई कि जब इसका बढ़िया रिजल्ट आता है तो क्या करता है एसबीआई, गिरता है। तो अगर कल भी एसबीआई गिरा और साथ में बैंकों ने भी इसका साथ दे दिया तो फिर हो जाएगा बहुत गड़बड़, ठीक है। फिर मार्केट आपकी मतलब फर्दर आपको 47,047 का आपका टारगेट तो तुरंत के तुरंत दिखा देगा गैप डाउन होते ही, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। लेकिन अगर एसबीआई रिजल्ट को पॉजिटिव ले लिया, ठीक है, तो मार्केट क्या करेगी, आपकी गैप डाउन खुल करके आपकी मार्केट ऊपर जाने की यहाँ पर कोशिश करेगी। क्यों करेगी? क्योंकि यहाँ पर जितने लोग यहाँ पुट बाई करके गए हैं, बीटीएसटी करके गए हैं, तो मार्केट क्या करेगी, कुछ कोशिश करेगी कि इन लोगों को उतना ज़्यादा प्रॉफिट ना हो। हालांकि प्रॉफिट तो इनको हो ही चुका है, फिर भी मार्केट कोशिश करेगी इनको उतना ज़्यादा प्रॉफिट ना हो। तो अगर मार्केट गैप डाउन खुलती है, फर्स्ट कैंडल में आपको 3 मिनट की कल कैंडल देखना चाहिए, 3 मिनट की कैंडल क्या एक्शन करती है। अगर वो 3 मिनट की कैंडल आपकी पॉजिटिव बनती है, उसके सेकंड कैंडल में आपको यहाँ पर दोबारा कॉल की पोजीशन यहाँ पर बाई करना चाहिए। अब कॉल देखो क्यों मैं बोल रहा हूँ बार बार, क्योंकि मार्केट एकदम सपोर्ट लेवल पे है। जब तक इसके नीचे मार्केट नहीं जाएगी तो हमको यहाँ पर पुट बाई नहीं करना चाहिए, और जिस दिन इसके नीचे मार्केट चली जाएगी फिर हम दोबारा यहाँ पर बेरिश हो जाएंगे।
क्लियर है? तो गैप डाउन के केस में अगर इसके नीचे नहीं गई मार्केट तो हम दोबारा यहाँ पर कोशिश करेंगे कॉल बाई करने के लिए। पहला कॉल में हम यहाँ पर 40 पॉइंट के स्टॉप लॉस लगाएंगे और कॉल हम बाई करेंगे सिर्फ एक ही लाट, ये ध्यान में रखिएगा। 40 पॉइंट के स्टॉप लॉस लगाएंगे, कॉल हम बाई करेंगे एक ही लाट। गैप अप के केस में यहाँ पर देखिए, गैप अप के केस में मतलब ये होगा कि मार्केट अगर यहाँ खुली तो गैप अप खुलना मतलब इसके यहाँ पर बीच में कहीं खुलना है ना, मतलब जैसे 47,400 इधर कहीं पर मान लीजिए मार्केट ने 47,500 के अराउंड में आपकी क्लोजिंग दिया है, तो गैप अप खुलने का मतलब 47,725 के ऊपर खुलना मार्केट, तो ऊपर का पहला टारगेट तो आपको यहाँ पर ले गई। तो अब अगर ये 47,725 के ऊपर सस्टेन करती है तो आपका जो ऊपर का लेवल आ रहा है कम से कम यहाँ पर भी आपका 200 पॉइंट आ रहा है। ध्यान में रखिएगा ज़्यादा यहाँ पर बड़ा लेवल ऊपर का पहला नहीं आ रहा है, ओनली 200 पॉइंट का आ रहा है लेवल। वो कौन से लेवल हैं? वो लेवल आपके ये वाले हैं, ये वाले प्लीज़ नोट करिएगा, ये लेवल आपके ऊपर के लेवल 47,929 और 47,962 का ऊपर का लेवल है। दोबारा बोल रहा हूँ, कब आएगा ये लेवल? जब आपकी 47,725 का ये ब्रेकआउट करके ऊपर जाएगा। यहाँ पर मेरी बात क्लियर हुई? यहाँ पर आपको कॉल बाई करना है। मार्केट गैप अप खुलती है और मार्केट नीचे आने की कोशिश करती है तो आपको पुट दोस्त इसके नीचे ही बाई करना चाहिए। किसके नीचे? मार्केट अगर यहाँ पर गैप अप खुल जाए और मार्केट कंटिन्यू नीचे आने लगी तो इसके नीचे ही आप पुट बाई करेंगे कोई भी। फर्दर इसके नीचे जब मार्केट सस्टेन कर जाएगी एक 5 मिनट की कैंडल, तभी आप पुट बाई करेंगे, अदरवाइज आप पुट बाई नहीं करेंगे। गैप अप के केस में दोबारा बोल रहा हूँ, मार्केट नीचे आती है आप उसको चुपचाप से नीचे आने दीजिएगा। मार्केट में यहाँ पर नीचे जाएगी तो हम कुछ पुट के बारे में सोचेंगे, लेकिन दोबारा यहाँ पर मार्केट जाएगी तो हम अपनी पुट की पोजीशन को बुक करेंगे, यहाँ से हम कोशिश करेंगे वापस मार्केट एक बार जाए। ठीक है, प्लीज़ इसी तरह से आप ट्रेड करिए। bank nifty में दोबारा बोल रहा हूँ, कल एक लॉट से ज़्यादा bank nifty में ट्रेड नहीं करना। फ्राइडे है, जो आज आपने प्रॉफिट लिया है मार्केट उसको लेने की कोशिश करेगी और आपको देना नहीं है। आप पहले से प्रण बनाइएगा मार्केट खुलने से पहले कि मुझे कल सिर्फ और सिर्फ इतना ही लॉस करना है, मतलब 500 लॉस, 1000 रुपये लॉस, इससे ज़्यादा कल मैं मार्केट को लॉस नहीं देने वाला हूं। अगर इतना लॉस हो जाएगा तो मैं कल मार्केट को या तो मैं किल स्विच यूज कर दूंगा या तो मैं शट डाउन कर दूंगा। नहीं देना है लॉस, मतलब नहीं देना है। ठीक है, वादा करो आप अपने आप से कि कल मैं मार्केट को लॉस नहीं दूंगा किसी भी हाल में, चाहे कुछ भी हो जाए। चलो ये हो गया आपका bank nifty में। देखिए bank nifty असमंजस में है अभी, ये गिरावट जरूरी थी। देखिए मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये गिरावट कोई लॉजिक, ये बहुत ज़रूरी थी गिरावट और होना चाहिए था, तभी हम यहाँ पर कोई बाइंग एक्टिविटी कर पाएंगे, तभी हम यहाँ पर कोई स्टॉक बाई कर पाएंगे। देखिए कोई भी चुनाव रिजल्ट जब आता है ना, चुनाव रिजल्ट से पहले मार्केट अपने आप को थोड़ा सा मतलब डाउन करना चाहती है, क्योंकि उसको बढ़ने का मौका तो चाहिए। अरे यहीं पर मान लीजिए कि यहाँ पर चुनाव रिजल्ट आ गया, जो भी आप समझ रहे हैं कि जिनके पक्ष में आना है, मान लीजिए कि बीजेपी के पक्ष में आ गया जो ऑलरेडी पहले से राजनीति में है, तो अगर उसके पक्ष में आ गया तो मार्केट जो गिर रही है ना, सडनली मार्केट क्या करेगी, मार्केट दोबारा यहाँ से शूटअप करके दोबारा टॉप से जा करके क्रॉस करेगी और आपका 58,000 तक मार्केट यहाँ से इसका जगह पूरी बनी हुई है। इसलिए गिरावट जरूरी है, मतलब मार्केट को थोड़ा सा ठंडा होना जरूरी था और वो हो रही, मार्केट कर रही, बहुत अच्छी बात है। इसको आप निगेटिव मत लीजिए कि नहीं नहीं मार्केट क्यों गिर रही है, ऐसा नहीं, बहुत ज़रूरी है मार्केट को गिरना।
क्लियर है? ये हो गया आपका bank nifty का। चलते हैं साथ साथ निफ्टी में भी डिस्कस करेंगे कि आपको निफ्टी में यहाँ पर किस तरह से ट्रेड करना चाहिए। तो ये आपका निफ्टी का चार्ट ओपन हो चुका है। बाकी निफ्टी में भी तो आपने काफ़ी मज़ा किया होगा, क्योंकि मैं पिछले कई दिनों से बता रहा हूँ कि आपका 22,200 आपका क्या है, सपोर्ट है, है ना। बताया था ना, कल भी बताया था, परसों भी बताया था, दो तीन दिन से बता रहा हूँ आपको कि 22,200 आपका सपोर्ट है। अगर 22,200 को मार्केट ने ब्रेकडाउन किया, 22,200 को मार्केट ने ब्रेकडाउन किया अगर नीचे, तो आपका लेट जो लेवल आ रहा है 22,120 पहला लेवल, नेक्स्ट लेवल आपका 22,020 का मैंने बताया था और लाइव मार्केट के दौरान भी आपको बताया था कि इसका ब्रेकडाउन कर दिया है 120, मतलब 22,120 के लिए आप यहाँ पर तैयारी बना के रखिए। इसके बाद मार्केट ने क्या किया क्या नहीं किया उससे हमें मतलब नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमें यहाँ पर एक अच्छा पॉइंट मिल चुका है और हमने यहाँ पर अपनी प्रॉफिट को बुक कर लिया है। होता क्या है कई बार यहाँ पर देखिए, जो नीचे का यहाँ पर आपने देखा होगा, कई बार ऐसा होता है जो एक रिटेल ट्रेडर न्यू ट्रेडर होता है बेचारा, जब मार्केट इस कंडीशन में फंसती ना यहाँ पर आकर के, तो वो यहाँ से क्या करता है, काल की कोशिश करने लगता है कि यहाँ पर अब तो मार्केट बहुत नीचे गिर गई, अब यहाँ पर मैं काल बाई करूँ, काल बाई करूँ। तो मैं ये नहीं बोलता हूँ कि नहीं नहीं सबने प्रॉफिट ही बनाया होगा। आज की एक्सपायरी के दिन बहुत से लोग क्या किए होंगे पता है, यहाँ पर जब मार्केट इतना नीचे डाउनफॉल दिया था ना, तो यहाँ पर बहुत से लोगों ने काल भी बाई किया होगा, ठीक है। और जब ये काल बाई किए होंगे तो जब इस जिस टाइम ये मार्केट बहुत तेज़ी से गिरा तो उनका नुकसान भी बहुत ज़्यादा हुआ होगा, क्योंकि इस तरह से मार्केट करती है, इस तरह से ऑपरेटर का गेम होता है। लेकिन वहीं पर अगर ये आप पैटर्न समझते हैं, जिस तरह से मैंने आपको पैटर्न बना करके दिया था, तो यहाँ पर भी आपको ये क्या मिल रहा है, बेरिश फ्लैग पैटर्न मिल रहा है। और इस बेरिश फ्लैग पैटर्न का जब जब मार्केट ब्रेकडाउन करती है तो आपको एक अच्छा यहाँ पर डाउन तरफ, डाउन तरफ का मोमेंट आपको मिलता है। पहला बेरिश फ्लैग पैटर्न यहाँ पर बना था, ये पहले आप देख लीजिए सेकंड वाला। अगर आप ऊपर जाते हैं तो पहला आपको पहला वाला ये भी बना था, बना था ना। तो इस फ्लैग पैटर्न को थोड़ा सा ध्यान रखा करिए। इसी तरह से जब ऊपर कभी फ्लैग पैटर्न बनता है तो इस तरह से मार्केट ऊपर जाती है, फिर आपकी यहाँ पर रुकती है इस तरह से। तो जब इसका ब्रेकआउट करती है तो मार्केट फिर बहुत तेज़ी से ऊपर जाती है, ठीक है। तो ये पैटर्न का आपको थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना पड़ता है। चलिए, तो ये तो हो चुका आपका कल का जो भी आ, मतलब मार्केट का स्ट्रक्चर हमने कल क्या डिस्कस किया था। अब यहाँ पर चलते हैं, डिस्कस करेंगे आज के बारे में, मतलब कल आपको फ्राइडे को किस तरह से यहाँ पर ट्रेड करना चाहिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर हम डेली टाइम फ्रेम में जाएंगे। डेली टाइम फ्रेम क्या यहाँ पर बोल रहा है, डेली टाइम फ्रेम का यहाँ पर चार्ट पैटर्न क्या बोल रहा है, उसको यहाँ पर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर टेन लाइन्स बनाने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले एक्सटेंडेड टेन लाइन में जाते हैं, यहाँ पर एक्सटेंडेड में क्लिक करेंगे और यहाँ से लेकर के इस तरह से हम कुछ यहाँ पर चार्ट बनाने की कोशिश करेंगे, मतलब ये लाइन टेन लाइन हम ड्रा करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये वाली देखिए आप यहाँ पर कुछ बना लीजिएगा इस तरह से, ये वाला, ठीक है। ये आपने बनाया यहाँ से और इसको थोड़ा सा शिफ्ट करिए यहाँ पर, ठीक। नीचे आप देख लीजिए, मिला लीजिएगा नीचे, ठीक है, और इसको ही मिला लीजिएगा। अब ऊपर ये आपका क्या है, बिल्कुल एकदम सपोर्ट में आकर के उसने क्लोजिंग दिया है निफ्टी ने। एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि प्रीवियस जो सपोर्ट था ट्रेंड लाइन का निफ्टी का, ये वाला, और इस सपोर्ट का यहाँ पर इसने करेक्ट सपोर्ट में इसने आज मार्केट ने लगभग क्लोजिंग देने की कोशिश किया, मतलब वहाँ तक नीचे आया था। तो अब यहाँ से क्या स्ट्रक्चर हो सकता है, इसको हम यहाँ पर जानकारी लेने की कोशिश करते हैं, क्योंकि मार्केट बिल्कुल सपोर्ट में आ गया है। तो अब यहाँ पर क्या बनेगा, तो देखिए सपोर्ट, सबसे पहले हम सपोर्ट फाइंड आउट करते हैं। तो जो आज का यहाँ पर लो लो पॉइंट था ना, इसको हम एक सपोर्ट मानते हैं, ये हमारा सपोर्ट है। और इस सपोर्ट को हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको ग्रीन से मार्क आउट कर देंगे, ठीक है। ये हमारा सपोर्ट बन गया, ठीक, सपोर्ट यहाँ से कर लिया।
अब यहाँ पर इसको करने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे कि एक घंटे के टाइम फ्रेम में जाएंगे। एक घंटे का टाइम फ्रेम यहाँ पर क्या बोल रहा है, ठीक है, एक घंटे वाले को हम बने रहने देंगे नीचे वाले ट्रेंड लाइन को। अब इसी चार्ट को हम क्या करते हैं, पंद्रह मिनट के चार्ट में चलते हैं। जब हम फिफ्टीन मिनट के चार्ट में चलेंगे तो आपको यहाँ पर, यहाँ पर इस तरह से कुछ देखने को मिल जाएगा। अब देखिए, ये चूंकि ऊपर वाली लाइन थी ये वाली, इसको हम क्या किए थे, हमने बोला था आपको ये रेजिस्टेंस है तो उसको हम यहाँ पर रेड से मार्कआउट कर देंगे। नीचे वाला हमारा सपोर्ट है तो इसको हमारा सपोर्ट है ही है। अब ये आपकी देखिए यहाँ पर एक छोटी रेंज आ रही है। अब रेंज हालांकि ये बड़ी है लेकिन फिर भी आपको ये रेंज थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, भले ये बड़ी रेंज है फिर भी आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा। तो इसके नीचे जब जाएगी मार्केट आपकी निफ्टी, तभी आपको यहाँ पर पुट बाई करना चाहिए। और आपको जो नीचे का लेवल यहाँ पर मिल रहा है ना, मतलब ये देखिए twenty one thousand nine hundred, ध्यान में रखिएगा। अगर आपकी निफ्टी मान लीजिए कि कल आपकी रेंज में खुलती इधर और आपका twenty one thousand nine hundred का ब्रेकडाउन करती है, ठीक है, twenty one thousand nine hundred का ब्रेकडाउन करती है, आप यहाँ पर एक पुट की पोजीशन बना सकते हैं। और आपका टारगेट जो है तो लंबा यहाँ पर आ रहा है लगभग लगभग एक सौ पचास पॉइंट का, ठीक है। मतलब जो आपको यहाँ पर टारगेट आ रहा है वो आ रहा है आपका twenty one thousand seven hundred five zero तक का। मेरी बात आप समझ रहे हैं, twenty one thousand seven hundred five zero का आपका यहाँ पर नीचे का लेवल आ रहा है। मैं ये नहीं बोलता हूँ आपको उतने देर तक वेट करना चाहिए, बट क्या है कि आप चाहें तो अगर आप इसका जब ब्रेकडाउन कर देगा मार्केट, इसका ब्रेकडाउन, और यहाँ पर लगभग लगभग कोशिश करिए कि इसके नीचे मार्केट आपकी आधा घंटा मतलब तीस मिनट इसके नीचे बितानी चाहिए, तब आपको यहाँ पर लंबा टारगेट मिलेगा। अगर ये तीस मिनट ना बिता करके पाँच या दस मिनट बिताती है नीचे, तो आप ये मान लेना कि मार्केट में ट्रैपिंग की गई थी, पुट में बैठाया गया था जानबूझ करके। अब ये इसका स्टॉप लॉस लेकर के मार्केट ऊपर चली जाएगी। मार्केट को अगर नीचे जाना होगा तो आपको twenty one thousand nine hundred के नीचे कम से कम आधा घंटा बिताना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पर बेरिश होंगे। अब अदरवाइज आप यहाँ से बेरिश नहीं होंगे, ठीक है। तो मैं ये बोल रहा था कि अगर मान लीजिए रेंज में खुलती, आपको यहाँ पर मार्केट में कुछ स्ट्रक्चर इस तरह से कुछ बनता हुआ आए कि नहीं, नहीं मार्केट ऊपर जा रही है, तो आपको क्या करना है कि ऊपर जाने देना मार्केट को, और ये जो आपका ये, ये वाला ऊपर वाला जो लेवल है इसका रजिस्टेंस मानते हुए, इसका रजिस्टेंस मानते हुए आप twenty one thousand nine hundred seven zero के ऊपर, twenty one thousand nine hundred seven zero के ऊपर जहां पर अभी मार्केट ने क्लोजिंग दिया, मान मैं बोल रहा हूं अगर इसके नीचे ओपन होती तब, तो twenty one thousand nine hundred seven zero के ऊपर आप ये कॉल बाई करेंगे और आपका पहला target twenty one thousand, sorry, twenty two thousand zero twenty one का, दूसरा टारगेट आपका twenty two thousand zero four zero का होगा ऊपर की तरफ का। ये टारगेट कब होगा, जब आपकी मार्केट नीचे खुलेगी तब मैं बोल रहा हूँ, नीचे गैप डाउन की बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब नीचे खुलेगी। ये जो आपकी ट्रेंड लाइन दिख रही है ना, इसकी मैं बात पर्सनली कर रहा हूँ, इधर की मैं बात कर रहा हूँ। तब आपको अगर ऊपर जाती तब कॉल लेना है, लेकिन, लेकिन यहीं पर अगर ये नीचे मान लीजिए इस नीचे खुल करके और इसके नीचे चली जाए, जैसे कि आपको मैंने बताया कि twenty one thousand nine hundred के नीचे आपकी रुकेगी काफ़ी देर तक, तभी आपको यहाँ पर पुट बाई के बारे में सोचना चाहिए, ठीक है। ये हो गया आपका नीचे के केस में। ऊपर के केस में देखिए, अब मान लीजिए कि आपका रेंज में खुल करके डायरेक्ट इसको ब्रेकआउट करती है ऊपर की तरफ, मतलब twenty two thousand zero twenty one को, तो आपको कहाँ तक रुकना चाहिए? देखो हालांकि रुकना तो इस जगह चाहिए क्योंकि इसमें मार्केट इस तरह से यहाँ पर फंस जाएगी, रुकना चाहिए आपको, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ। ये जो आपकी रेंज बनी हुई है ना, यहाँ पर आपको रुकना चाहिए, मतलब आपको twenty two thousand zero four zero तक आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना चाहिए। और अगर इसका ब्रेकआउट किया तो फिर आपका नेक्स्ट लेवल आपको ये पता है ना, ये वाला, ये जो आपकी सप्लाई जोन यहाँ पर बनी हुई है ना, मार्केट नेक्स्ट सप्लाई जोन में जाने की कोशिश करेगी। मेरी बात आप समझ रहे हो भाई? यहाँ पर देखो सप्लाई जोन कहाँ कहाँ बना हुआ है। सबसे पहली बात ये देखो, पहला सप्लाई जोन आपका ये है, यहाँ पर सेकंड सप्लाई जोन आपका ये है। तो मार्केट जब इस सप्लाई जोन से ऊपर निकलेगी तो आपका नेक्स्ट सप्लाई जोन में जाने की कोशिश करेगी, जहाँ पर आपका यहाँ पर क्या हुए हैं, पुट बायर हुए हैं, यहाँ पर भी पुट बायर एक्टिव है, तो इनका स्टॉप लॉस लेने मार्केट यहाँ तक जा सकते हैं। लेकिन ये तब आपको टारगेट मिलेगा जब मार्केट इसको ब्रेकआउट करेगी तब, मतलब इस सप्लाई जोन का आप यहाँ पर देख रहे हैं ना, इसको ध्यान में रखिए, मतलब आपका ये twenty two thousand zero six zero के ऊपर ब्रेकआउट करेगी ऊपर की तरफ, तब इसका ब्रेकआउट, तब आपका मार्केट यहाँ तक का टारगेट इस सप्लाई जोन में जाएगी। क्लियर है? समझ गए मेरी बात मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? ये आपका कब के-, केस आएगा, जब आपका ये रेंज में खुल करके ऊपर जाएगी तब। गैप अप खुल जाएगी मार्केट, मान लीजिए गैप अप खुलती है, अगर गैप अप खुल गई मान लीजिए इसके ऊपर खुल गई मार्केट, यहाँ पर खुल गई, तो आपको यहाँ पर वेट करना है। गैप अप के केस में आपको दोबारा ये बोल रहा हूँ कि जब इस सप्लाई जोन को क्रॉस करेगी मार्केट, मतलब twenty two thousand zero six zero के ऊपर मार्केट आपकी क्रॉस करे, आप यहाँ पर तब कार्रवाई करिए, कोई दिक्कत नहीं, आपका टारगेट यहाँ तक मिलेगा। क्लियर है ना? ऊपर की तरफ गैप अप खुल करके मार्केट नीचे आती है, दूसरा केस बता रहा हूँ, गैप अप मान लीजिए खुल जाए मार्केट, मार्केट नीचे आए, आपको शांति से बैठ जाना है, कुछ नहीं करना है यहाँ पर, नो ट्रेड। गैप अप खुल करके मार्केट नीचे आएगी, नो ट्रेड, आपका ये एरिया में ट्रेड नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपको फंसा देगी मार्केट, आप यहाँ पर कुछ नहीं कर पाएंगे, आपको फंसा देगी। तो गैप अप खुल करके मार्केट नीचे आए, नीचे आकर के ये इस जगह का सपोर्ट लेगी, जब इस जगह का यहाँ पर सपोर्ट लेगी, सपोर्ट लेगी तब हम यहाँ पर कॉल बाई करेंगे, ठीक है। तब हम यहाँ पर क्या करेंगे, कॉल बाई करेंगे गैप अप के केस। गैप डाउन के केस में अगर मार्केट इसको गैप डाउन करती है और इसके नीचे रुकती है तीस मिनट, दोबारा बोल रहा हूँ, twenty one thousand nine hundred के नीचे तीस मिनट मार्केट रुकना चाहिए, तभी हम यहाँ पर पुट बाई करेंगे, अदरवाइज हम यहाँ पर पुट बाई नहीं करेंगे। गैप डाउन खुलने के बाद भी हम यहाँ पर पुट बाई नहीं करेंगे जब तक मार्केट twenty one thousand nine hundred के नीचे तीस मिनट नहीं रुकेगी तब तक। क्लियर है? आज इसकी एक्सपायरी थी, कल इसके प्रीमियम हाई हैं, और अगर गलती से विक्स गिरा तो आपके प्रीमियम गिरेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। तो मैं तो बोलता हूं कि आपको निफ्टी से शिफ्ट होकर के कल आपको फिर निफ्टी में चले जाना चाहिए, या तो मिड कैप निफ्टी में चले जाना चाहिए, या तो बैंक, bank nifty में चले जाना चाहिए, या तो आपको सेंसेक्स में चले जाना चाहिए। बट थोड़ा सा निफ्टी में यहाँ पर क्या है कि एक डिसाइड ओन डिसीजन पॉइंट होता है यहाँ पर मार्केट में, तो इस चीज़ को थोड़ा सा आपको अवॉइड करना चाहिए और वेट करके यहाँ पर ट्रेड करना चाहिए। मार्केट कहीं भी खुल सकती है, गैप अप खुल सकती है, गैप डाउन खुल सकती है, रेंज में खुल सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, कंटिन्यू नीचे भी जा सकती है। लेकिन मैं आपको बार बार वही बोल रहा हूँ, चूँकि इस जगह जो आपका मार्केट का मतलब, अ, सिस्टम है, यहाँ पर बिल्कुल डिसीजन पॉइंट है, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना चाहिए और ये जरूरी होता है, ठीक है। तो इससे अच्छा चार्ट आपको bank nifty का बन रहा है। जैसे कि मैंने कल आपको वीडियो में बताया था सेंसेक्स वाली में कि जिसका चार्ट अच्छा बने, जिसका चार्ट हमको समझ में आए, हमको उसी तरफ का वहीं पर उसी इंडेक्स में ट्रेड लेना चाहिए, क्योंकि हम बाध्य नहीं है कि नहीं नहीं हम इस इंडेक्स में ट्रेड लेंगे उसी इंडेक्स में ट्रेड लेंगे। आपको अपने कैपिटल से मतलब होना चाहिए, आपको अपने प्रॉफिट से मतलब होना चाहिए। आपको जो चार्ट अच्छा लगे, जो चार्ट आपको ईजी लगता है, आप उसमें ट्रेड करिए, ठीक है। तो यहाँ पर निफ्टी में थोड़ा सा ये चार्ट हमको डिफिकल्ट लग रहा है, चूंकि मार्केट बिल्कुल सपोर्ट पर है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा सतर्क होकर के ट्रेड करना चाहिए।
ठीक है, तो आई होप आपने समझा होगा। इसी तरह से आप ट्रेड करेंगे। बाकी मैंने आपको लेवल बता दिया कि जब तक 21,900 के नीचे आपकी आधा घंटे मार्केट नहीं रुकती, यहाँ पर नो ट्रेड पुट का। हाँ, काल का ट्रेड आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, जब यहाँ पर सपोर्ट लेकर के ऊपर जाती है तो काल के ट्रेड में कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मार्केट वहाँ से कंटिन्यू गिरी है। ऐसा नहीं होगा कि आपका सौ दो सौ सौ पॉइंट को ऊपर की रिकवरी नहीं दे सकती, बिल्कुल दे सकती, ठीक है। तो इस तरह से आप ट्रेड करिएगा। बाकी आपको मैं सेंसेक्स का वीडियो बना करके दे दूंगा कि सेंसेक्स में किस तरह से आपको यहाँ पर ट्रेड करना चाहिए, और कोशिश करेंगे हम सेंसेक्स में जाने के लिए, क्योंकि मार्केट जब ऐसी जगह कंडीशन में फंसती है तो हमको दूसरा इंडेक्स चेंज करना थोड़ा अच्छा रहता है, ठीक है। तो आई होप आपने समझा होगा। अपनी प्लीज़ कैपिटल को बचाइए। मैं बार बार आपको बोलता हूँ, पर्सनली न्यू ट्रेडर को बोलना चाहता हूँ कि आप अपने कैपिटल को बचाइए, आप मार्केट में पैसा कमाएंगे। लेकिन अगर आप जल्दबाजी के चक्कर में रुक करके और जल्दबाजी में आप अपने पैसे को ज़्यादा लगा दिए और बहुत बड़ी क्वांटिटी में यहाँ पर ट्रेड कर दिया, तो आज आपको भले प्रॉफिट हो गया होगा, लेकिन कल आपका पूरा का पूरा प्रॉफिट यहाँ से मार्केट ले जाएगी। तो कभी भी आपको एक कोशिश ये करना है कि आपको सेम सेम लॉट, मतलब अगर आप 10 लॉट से ट्रेड करते हैं कंटिन्यू आप 10 लॉट में ट्रेड करिए, 5 लॉट से ट्रेड करते हैं कंटिन्यू 5 लॉट में ट्रेड करिए, एक लॉट से ट्रेड करते हैं कंटिन्यू 90 दिन एक लॉट में ट्रेड करिए। ऐसा मत करिए कि नहीं नहीं आज मैं 100 लॉट से ट्रेड कर रहा हूँ तो कल मैं 200 लॉट बढ़ा दूँ। ऐसा करने से नुकसान आपका होगा और वो 100% नुकसान होगा, भले आज आपने प्रॉफिट यहाँ पर कमाया है। इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान आपको रखना चाहिए, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। आशा करता हूँ आपको चार्ट यहाँ पर समझ में आया होगा। चार्ट समझ में आया हो, आपको हमारे समझाने का तरीका अच्छा लगता हो, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, साथ में कमेंट जरूर कर सकते हैं। और मैं आपको ये भी बोलना चाहता हूँ, अगर आप हमारे ग्रुप में आना चाहते हैं हमारे Telegram में, तो हमारे Telegram का डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। बट ऐसा सोच के कभी मत आइएगा कि नहीं मैं आपको वहाँ पर टिप्स प्रोवाइड करूँगा। मैं टिप्स के सख्त खिलाफ हूँ। मुझे मैं चार्ट वहाँ पर आपको प्रोवाइड करता हूँ, आपको टाइम टाइम में बताता रहता हूँ कि मार्केट में इस तरह से कामकाज हो रहा है, यहाँ से ऐसा हो सकता है, यहाँ से ऐसा आपको करना चाहिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ बाय बाय एंड एंजॉय करिए।